Hello dear students, basics of electrical engineering, आज हम बात करेंगे किर्चॉफ's law के बारे में और इस वीडियो में हम लोग किर्चॉफ के फर्स्ट law को डेटेल में cover करेंगे स्टुडेंट, अगर अभी तक आपने ohms law को नहीं देखा हैं, तो please आप ohms law के वीडियो को watch करें आप पुराने वीडियो में ohms law को पहले देख लें, ताकि ohms law के limitation पे ही किर्चॉफ's के law को हमने double up क्या हुआ है, तो किर्चॉफ के first law और किर्चॉफ के second law के बारे में जब हम बात करेंगे, तो एक काफी common नाम आएगा, जिसको हम बोलते हैं, गुस्तॉफ किर्चॉफ, यानि 1845 में, एक German physicist, जिसको हम गुस्तॉफ किर्चॉफ बोलते हैं, spelling का ध्यान रखेगा, किया यार, CHH, OFF, जिसने दो law बनाया थे, और उन दोनों law को हम किर्चॉफ का law बोलते हैं, first law उस ने कहा था, जो कि ऑनजरविशन अफ करेंट है, कनजरविशन अफ जार पर बेस्ट है, और second law उस ने कहा था, जो कनजरविशन अफ इन्रजी पर बेस्ट है, तो कर्चॉफ ने 2 लोग के बारे में शेयर करी थी, पहला इक अजरॉफ जार और उस law को हम ब के बारे में बात कर रहा है किर्चॉप के जंक्शन लोग के बारे में बात कर रहा है मिन्स वो आप से किर्चॉप के करेंट लोग यानि के सिल के बारे में बात कर रहा है similarly किर्चॉप के second law को हम किर्चॉप का voltage law बोलते हैं Student, हम अभी बात करेंगे किर्चॉप से करेंट लो की, means what is किर्चॉप स करेंट लो और what is KCL, तो पहला statement जो हम discuss करने जा रहे हैं वो है, कि the algebraic sum of current at node or junction is 0, अब node or junction क्या होता अगर आपको नहीं पता, तो please आप पुराने वीडियो को जाके detail में देखें, जिसमें node or junction के बारे मे को junction बोलते हैं, तो according to Kirchhoff's current law student, the summation of total current, यानि total current का algebraic sum, या algebraic sum इसलिए लिया है, क्योंकि हम current के direction, यानि moment के according उनका sign condition लेते हैं, तो sum of total i, यानि i total equal to 0, तो इस इसको हम detail में समिशते हैं student, यहाँ पे मैंने 4 branches ले लिया, i1, i2, i3 और i4, और 4 branches जिस point से जुड़े हैं, उस point को हम node junction बोल रहे हैं, हर junction अपने आप एक node होता है, branch 1 में i1 current incoming है, अंदर की तरफ आ रहा है, branch 2 में i2 current भी node की तरफ आ रहा है, जबकि branch 3 में i3 current दूर जा रहा है node से, और branch 4 में i4 current भी branch से दूर जा रहा है, तो मैंने एक sign convention ले लिया, मैंने माल लिया, incoming current को मैं positive लूँग और outgoing current को उसका positive यानी negative लूँगा, अगर आप इसको change करना चाहते हैं, तो कोई problem नहीं है, मैंने जब total current का sum लिखा, जिसमें मैंने बोला i1 और i2 incoming current है, इसलिए मैंने इनको plus i1 plus i2 लिख लिया, और i3 और i4 outgoing current है, इसलिए मैंने minus i3 और minus i4 ले लिया, और जब मैंने इनका sum किया, तो sum में मैंने पाया, i1 plus i2 minus i3 minus i4 equal to 0, यानी total current का जो algebraic sum है, उसकी value क्या कहलाती है, 0, this is called Kirchopp's first law, और ये law conservation of charge पे best है, इसी statement को student कुछ लोग दूसरे तरीके से बोलते हैं, the incoming current is equal to outgoing current at a node or junction, यानी किसी भी node or junction पे, just total incoming current का sum, total outgoing current के sum के बराबर होता है, आईए हम इस diagram से समझते हैं, यहाँ दो current, दो branches है, i1 और i2, जिसमें current incoming है, node के तरफ है, और दो branches i3 और i4 जहां current node से दूर जा रहा है, तो हम incoming current का sum एक तरफ लिखेंगे, LHS में, और outgoing current का sum RHS में लिखेंगे, तो incoming current मतलब i1 plus i2, और outgoing current मतलब i3 plus i4, मैं already incoming को positive मान चुका लेकिन यहाँ पर हम LHS और RHS में लिखेंगे, तो sign नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर algebraic sum कुछ भी नहीं बोले हैं, तो i1 plus i2, minus का i1, minus का i4, हम इस equation को rearrange करके ऐसे लिख सकते हैं, और यहीं से मेरा पुराना वाला equation बन गया, summation of i total is equal to 0, तो student यह जो statement है, summation of i incoming equal to summation of i outgoing, यह कोई नया statement नहीं है, यह पुराने statement का है extension है, अब student कुछ लोग इसी equation को, इसी law को, इस तरीके से explain भी करते हैं, the sum of current entering at a node is equal to sum of current leaving that node, यहाँ किसी node पे आने वाले current का sum, जाने वाले current के sum के बराबर होगा, तो summation of i entering equal to summation of i living, यहाँ पे i1, i2, i3 entering कर रहे हैं, यहाँ इन कर रहे है node के तरफ, और i4, i5, i6 node से दूर जा रहे हैं, leaving कर रहे हैं, तो i1 plus i2 plus i3 एक तरफ, i4 plus i5 plus i6 एक तरफ, और इसी equation को मैं लिख सकता हूँ student, i1 plus i2 plus i3, और इसको मैं LHS मिले क्या हूँगा, तो लिखूँगा, minus i4, minus i5, minus i6 equal to 0, तो summation of i total equal to, फिर से में लिख सकता हूँ 0, मैं आपको बार बार क्या बताना चाहरा हूँ, कि एक ही तो definition है, वही है, summation of total current, algebraic sum of total current equal to 0, उसी को लोग अलग-अलग तरीके से बोलते हैं, अब जो किर्चॉफ का current law होता है, student, वो conservation of charge के principle पे based है, ये question अपने आप में बहुत important है, ये हर बार पूछा जाता है, भाईवा म से निकलने वाले charge q2 और q3 है, इस charge को में total t time के लिए calculate कर रहा हूँ, मैं लेख सकता है, student, total charge q1 equal to q2 plus q3, क्योंकि total charge q1 ही दो पार्ट में divide हो रहा है, q2 और q3 में, student, महुत बहुत detail में यहां में नहीं जा रहा हूँ, हम उसे पता है, charge का fundamental equation q equal to yt, यानि q is equal to yt है, तो यहा मैं q1 को लेख सकता हूँ, i1 t, और q2 को लेख सकता हूँ, i2 t, और q3 को लेख सकता हूँ, i3 t, और यहां से t common हो गया, तो i1 equal to i2 plus i3, i1 incoming है, तो i2 और i3 outgoing होंगे, तो इसी question को मैं लेख सकता हूँ, i incoming equal to i outgoing, तो यह एक प्रकार से मैं आपको यह समझाने की कोसिस कर रहा कि जो conservation of charge है, वही conservation of current है, और conservation of charge principle पर जो law based है, उसे को हम कर्चॉप्स का current law बोलते हैं, अब एक student आई है, अब हम एक numerical कर लेते हैं, इस numerical में हम समझते हैं, कर्चॉप्स current law को कैसे हम use करेंगे, इस में numerical में मैंने एक note point लिया, जिसमें i1, i2, i3, i4 और i5 पाच ब्रांच ब i2 ब्रांच में 3 ampere का current है, इंकविंग के वज़े से positive भी लिया, i3 में current outgoing है, वो भी 3 ampere है, और i4 ब्रांच में current 5 ampere और वो भी outgoing है, दूर जा रहा है, तो मैंने इसको भी negative लिया है student, और i5 का नहीं मुझे magnitude पता है, और नहीं मुझे direction पता है, वहीं मुझे calculate करना है, तो according to किर chops current law, summation of i total equal to 0 student, तो मैं इसको लिख सकता हूँ, total current का sum, यानि i1 प्लस i2 प्लस i3 प्लस i4 प्लस i5, अब मैंने यहां convention नहीं लिया है, इसलिए मैंने direct लिख दिया equal to 0, अब इसकी जब values में put कर रहा हूँ, i1 मैंने positive लिया है, तो plus 2, i3 मैंने positive लिया है, क्योंकि incoming है, तो plus 3, लेकिन i3 के value 3 ampere है, लेकिन negative है, क्योंकि outgoing है, तो मैंने लिख दिया plus का minus 3, उसे तरीके से i4 outgoing है, इसलिए negative है, तो मैंने लिख दिया minus plus का minus i5, i4, जबकि i5 मुझे नहीं पता, तो मैंने लिख दिया plus का i5 equal to 0, तो यहां से student, जब हम solve करेंगे, 2 plus 3 equal to 5, और 5 plus 3 equal to minus 8, त से question को मैं लेक सकता हूँ, i5 equal to plus 3 ampere, क्योंकि RHS में जाएगा, तो यहां plus में हो जाएगा, अब इस i5 के plus 3 ampere से हमें क्या समझ में आता है student, i5 के plus 3 ampere से हमें समझ में आ रहा है, क्या i5 में 3 ampere की magnitude होगा, यानि current का direction, magnitude 3 ampere हो गया, और plus होने के वज़े से इसका direction incoming होगा, क् कि incoming को हमने क्या मान कर रखाया, plus, तो एक बर फिर से cross verify हम लोग कर लेते है student, cross verify में हमने देखा, कि i3 का value 3 ampere था और incoming था, तो incoming current का sum, यानि 3 plus 2, 5, 5 plus 3, यानि 8 ampere, outgoing current के sum के बराबर होना चाहिए, दो outgoing है, तो 5 plus 3 equal to 8 ampere, दोनों current का sum बराबर है, यानि हमारो numerical सही है, तो student last म एक मज़दार trick हम लोग समझ लेते हैं, जिसमें आपका एक important question कबर हो जाएगा, आपसे पूछा जाएगा, किरचॉप्स current law is based on conservation of charge, और conservation of energy, यानि किरचॉप्स का current law किस पे based होता है, conservation of charge पे based होता है, तो student मेरे पास दो ही तो law है, या तो KCL होगा, या फिल के भील होगा, तो एक cut trick में समझायता हूँ, दूसरा अपने आप साब समझ जएगा, KCL में 3 alphabets है, KCL और charge का पहला जो लेटर है, वो है C, तो किरचॉप्स का current law के सिर लेटेड होगा, चार से, symbol से trick है, आपका भी भूलिएगा नहीं, KCL में C, charge में पहला लेटर C, तो C से C, और बचा K KVL और दूसरा बचे energy, तो सभावे के KVL energy से लेटेड होगा, यानि किरचॉप्स का current law चार से लेटेड होगा, किरचॉप्स का voltage law इनर्जी से लेटेड होगा